क्या हाल चाल सभी CA final के elective law के students यह वो student जिन्होंने अभी elective में decide नहीं कि कौन सा लें तो भाईया decide करने का वक्त आ गया है and I would highly recommend go for elective law only इसलिए नहीं कि उसे मैं पढ़ा रहा हूं नहीं इसलिए नहीं बल्के इसलिए क्योंकि सारे जितने भी elective उनमें से law ही ऐसा subject है जिसके chances आपके ना केवल clear करवाने के बल्के आपके percentage बढ़ाने के सबसे जादा है क्योंकि यहीं वो subject है जहां पर 70 cross सबसे ज़्यादा होते है तो इस time सर मुझे ये बड़ा पसंद है मुझे risk बड़ा पसंद है तो मुझे ये बड़ा पसंद है पसंद छोड़ो ये देखो कि सबसे ज़्यादा पास कोन करवाता है कोन हाथ पकड़ के सबसे ज़्यादा नईया पार करवाता है तो वो elective law है तो यसलिए चाहे खुद पड़ो चाहे कहीं और पड़ो चाहे unacademy से पड़ो ये आपकी secondary call है first call go for elective law secondary call कहीं मरजी पड़ो अगर आप decide करते हो unacademy में पड़ना है अमित पूपली से पड़ना है तो उसका procedure क्या है कि तीन महीने की subscription unacademy पर जाके कम से कम ले लेना तीन महीने की ये किवल नवंबर 21 attempt वालों के लिए क्या रहा हूँ तो जब आएगी तो उसके बाद आप जो नवंबर 21 से जो लाइव बैच होगा वो करना तो meanwhile जिनका December 21 attempt है वो इसे लाइव करेंगे December 21 वाले इस इस बैच को attempt कर सकते हैं ये जो बैच है तो आप लोगों को करना क्या है आप लोगों को आने केडमी की वेबसाइट पर जाना है Group 2 की सब्सक्रिप्शन लेनी है minimum 3 महिने की सब्सक्रिप्शन लेना सर इलेक्टिव के लिए 3 महिने की सब्सक्रिप्शन तो भया आपको बागे सब्जेक्ट भी तो सब्सक्रिप्शन लेने की कम से कम सब्सक्रिप्शन लेना और जैसे पोपली 10 यूज करोगे डू लेट मी नो इस मेसेज पर मुझे वर्टसप कर देना और मुझे बता देना ताकि मैं फिर क्लासेस का लिंक्स सारी क्लासेस का आपको बेच दूँगा ताकि आपको कि स्चेडूल में क्लासेस देखनी है ताकि यू था लूट बाई तक यू खुश्रे लूट लूट बाई तक यू खुश्रे